हेलो स्टूडेंट्स, टेंथ हिंदी की इस कक्षा में आज हम गद्य भाग से रचित मोहन राकेश के द्वारा लिखा हुआ यात्रा वृतांत आखिरी चट्टान पाठ का अध्ययन करेंगे। इससे पहले यदि हम लेखक के जीवन परिचय पर एक निगाह डालें तो मोहन राकेश का जन्म 8 जनवरी 1925 को अमृतसर में हुआ। इन्होंने हिंदी और अंग्रेजी में एमए पंजाब विश्वविद्यालय से किया। जीविकोपार्जन के लिए इन्होंने कुछ वर्षों तक अध्यापन कार्य भी किया। इसके लिए वे लाहौर, मुंबई, शिमला और जालंधर में रहे। इनके प्रमुख जो कहानी संग्रह है उसकी पत्रिका सारिका का संपादन इन्हीं के द्वारा किया गया। इसके अलावा इनके प्रमुख नाटक आषाढ़ का एक दिन, आधे अधूरे के लिए इन्हें साहित्य नाटक अकादमी के द्वारा उन्नीस सौ अड़सठ में पुरस्कृत भी किया गया। तीन दिसंबर उन्नीस सौ बहत्तर को नई दिल्ली में असमय इनका देहावसान हो गया। इनके द्वारा जो उपन्यास लिखे गए उनमें अंधेर बंद कमरे, अंतराल न आने वाला कल प्रमुख है। इन्होंने आषाढ़ का एक दिन, लाहो लहरों के राजहंस, आधे अधूरे प्रमुख नाटक लिखे। इनके द्वारा जो कहानियाँ लिखी गई उनमें क्वार्टर और अन्य कहानियाँ, वारिस और अन्य कहानियों के नाम प्रमुख रूप से गिने जाते हैं। इनके द्वारा परिवेश नामक उपन्यास लिखा गया। इनका प्रमुख यात्रा वृतांत आखिरी चट्टान माना जाता है। प्रस्तुत पाठ में हम आखिरी चट्टान के माध्यम से लेखक द्वारा गोवा से कन्याकुमारी तक की जो यात्रा की गई उसका बड़ा ही सुंदर और मनोहारी वर्णन पढ़ेंगे, जिसमें मानव मनोविज्ञान और सामाजिक परिवेश का सूक्ष्म अंकन किया गया है, जिसके कारण भौतिक विवरण और आंतरिक मनोदशा मिलकर एक हो जाते हैं। भाषा इतनी पारदर्शी है कि लेखक के अनुभव, पाठक के अनुभव के रूप में परिवर्तित होने लगते हैं। आप सभी जानते हैं कि कन्याकुमारी जो भारत के अंतिम छोर पर है, उससे सूर्योदय और सूर्यास्त के जो दृश्य देखने को मिलते हैं वे बड़े ही मनोहारी और सुंदर प्रतीत होते हैं। तो प्रस्तुत पाठ में भी हम कन्याकुमारी से लेखक किस प्रकार से सूर्यास्त के दर्शन करता है या सूर्यास्त का दृश्य देखने के लिए किस प्रकार से आगे बढ़ता है, किस किस समस्याओं का उसे सामना करना पड़ता है, उसका वर्णन हम पढ़ेंगे। कन्याकुमारी जहाँ से सूर्योदय और सूर्यास्त की भूमि जिसे माना जाता है, वहाँ पर लेखक पहुँचता है कन्याकुमारी में देखिए, और केप होटल के आगे बने बाथ टैंक के बाईं तरफ समुद्र के अंदर से ऊपरी सतह पर जो चट्टानें उभरी हुई है, उनमें एक आखिरी चट्टान पर खड़े होकर वो सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए उत्सुक है। पृष्ठभूमि में कन्याकुमारी के मंदिर की लाल सफ़ेद लकीरें चमक रही है। यानी पीछे क्या चमक रहा है? कन्याकुमारी का जो मंदिर है, उसकी लाल सफ़ेद लकीरें मंदिर की छवि को बता रही है। अरब सागर, हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी के संगम पर विभिन्न प्रकार की चट्टानें बन, मिलकर एक हो रही थी। वहाँ बहुत सी चट्टानें बंदी, बनी हुई थी। उन्हीं में से एक चट्टान पर खड़ा होकर लेखक सूर्यास्त का नज़ारा देखने का प्रयास कर रहा था। उस समय देखिए जिस चट्टान पर वो खड़ा था, लेखक कह रहे हैं कि वो चट्टान कभी स्वामी विवेकानंद ने उस पर अपनी समाधि लगाई थी और पानी की हर तरफ से वो चट्टान मार सहन कर रही थी, लेकिन फिर भी ऐसा लगा हुआ था कि वो अपनी ही समाधि में निमग्न है, यानी उस चट्टान पर पानी की लहरों का कोई प्रभाव नहीं हो रहा था। ऐसा लग रहा था कि वो चट्टान अपनी समाधि में मस्त है, चाहे उस पर किसी भी प्रकार के प्रहार हो, उस पर कोई प्रभाव नहीं पड़ रहा था, क्योंकि हिंद महासागर की ऊंची ऊंची जो लहरें आ रही थी वह उन्हीं चट्टानों से टकरा रही थी। बल खाती लहरें रास्ते की नुकीली चट्टानों से कटती हुई आती और उनसे ऊपर चूरा चूरा बूंदों की जालियाँ बन जाती थी। तो लेखक अपने अनुभव बताते हुए कह रहे हैं कि वे चट्टानों पर खड़े होकर सूर्यास्त का नज़ारा देखने का प्रयास कर रहे थे, लेकिन जिस चट्टान पर लेखक खड़े थे उस चट्टान पर पानी इस प्रकार से आ रहा था कि पानी की बूंदें उस चट्टान को पूरी तरह से गीली कर रही थी, लेकिन चट्टान का उस पर कोई असर नहीं हो रहा था, वह तो अपनी ही समाधि में मस्त थी। जिस चट्टान पर लेखक खड़े थे उस चट्टान के लिए कहा जा रहा था कि ऐसा लग रहा था कि इसी चट्टान पर स्वामी विवेकानंद ने भी अपनी समाधि लगाई थी। लेखक देख रहे थे कि चारों तरफ पूरी तरह से शक्ति का विस्तार था और विस्तार की शक्ति थी। शक्ति का विस्तार कैसे? शक्ति का विस्तार यानी लहरें अपने प्रचंड वेग से चट्टानों को हिलाने का प्रयास कर रही थी, लेकिन चट्टानें अडिग थी, उन पर उन पानी की लहरों का कोई प्रभाव नहीं नहीं था। तो एक तरफ शक्ति विस्तार से फैली हुई थी, वहीं दूसरी ओर चट्टानें अपने विस्तृत रूप से उस शक्ति का प्रबल प्रहार सहन कर रही थी। फिर देखिए, तीनों तरफ से क्षितिज तक पानी ही पानी था। जिस चट्टान पर लेखक खड़े थे वहाँ से कह रहे हैं कि सब तरफ उन्हें पानी ही पानी दिखाई दे रहा था, क्योंकि वहाँ पर हिंद महासागर, बंगाल की खाड़ी और जो तीन संगम पर बनी हुई थी ये चट्टानें, बंगाल की खाड़ी, हिंद महासागर और अरब सागर, तीनों का संगम स्थल माना जाता है कन्याकुमारी के अंदर। तो चारों तरफ़ पानी ही पानी दिखाई दे रहा था। लेखक अपनी आँखों को समेटता हुआ कुछ दूर भूला रहा कि मैं एक जीवित व्यक्ति, दूर से आया यात्री, एक दर्शक। यानी पानी पानी दिखाई दे रहा था। एक बार उसे डर भी लग रहा था, लेकिन फिर उसे होश आता है कि वो तो एक यात्री है जो यहाँ पर सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए उपस्थित हुआ है। उस दृश्य को देखने, देखना लेखक की बड़ी तमन्ना थी। उस दृश्य के बीच जैसे दृश्य का एक हिस्सा बनकर खड़ी बड़ी बड़ी चट्टानों के बीच एक छोटी सी चट्टान पर जब वह पहुँचता है तो देखता है कि चट्टान भी बढ़ते बढ़ते पानी से गिर गई। यानी जिस चट्टान पर लेखक खड़े थे वो भी धीरे धीरे पानी से डूबती जा रही थी। मेरा जो शरीर था पूरी तरह सिहर गया, क्योंकि जिस जगह यदि अपन खड़े होते हैं और वो पानी से गिर जाती है जगह तो हमें डर लगने लगता है कि अब हम इस पानी से बाहर कैसे निकलेंगे। यही स्थिति लेखक के साथ भी आती है। उसका जो तन बदन है वो सिहर रहा था कि अब इस पानी से बाहर कैसे निकलेगा। मैंने एक नज़र फिर सामने के उमड़ते विस्तार पर डाली और पास ही एक सुरक्षित चट्टान पर कूदकर दूसरी चट्टानों के सहारे होता हुआ मैं किनारे पर पहुँच गया। यानी लेखक जिस चट्टान पर खड़े होकर सूर्यास्त का नज़ारा देखना चाह रहे थे, धीरे धीरे वो पानी से गिर जाती है। लेखक डर जाता है और दूसरी सूखी चट्टानों की तलाश करता है और धीरे धीरे कूदता फांदता लेखक किनारे तक पहुँचने में सफल भी हो जाता है। पश्चिमी क्षितिज में सूर्य धीरे धीरे नीचे आ रहा था। लेखक कह रहे हैं कि सूर्यास्त का नज़ारा था, सूर्य पश्चिम में अस्त होता है और धीरे धीरे वो नीचे की ओर आ रहा था। मैं सूर्यास्त की दिशा में चलने लगा। लेखक कह रहे हैं कि मुझे सूर्यास्त का नज़ारा देखना था, अतः सूर्य जैसे जैसे डूब रहा था मैं उसके साथ साथ चलने लगा। दूर पश्चिमी तट रेखा के एक मोड़ से पीली रेत का एक ऊँचा टीला नजर आ रहा था। अब देखिए, पश्चिमी तट पर वो खड़ा था और उसे पीली रेत का एक ऊँचा टीला, सूर्य की किरणें जब रेत पर पड़ती है तो पीले रंग की दिखाई देती है। जैसे जैसे सूर्य नीचे आ रहा था डूबने के लिए, रेत पर पड़े हुए सूर्य की किरणों का प्रभाव ऐसा था कि मिट्टी पीले रंग की दिखाई दे रही थी और जो टीला था उस सुनहरे रंग का हो गया था। लेखक को लगा कि मैं उस टीले पर पहुंचकर सूर्यास्त का नज़ारा देखूँगा तो शायद मुझे अधिक अच्छा लगेगा। यात्रियों की कितनी टोलियाँ उस दिशा में जा रही थी, यानी कन्याकुमारी में सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए अनेक लोग उपस्थित होते हैं। लेखक कह रहे हैं कि उस दिशा में अनेक टोलियाँ जा रही थी, जिसमें से कुछ ईसाई मिशनरीज जो होती है उनकी कुछ युवतियाँ भी उस दिशा में चल रही थी। उनके पीछे पीछे लेखक भी चलने लगे और वे सुनने लगे कि वे मोक्ष से संबंधित कुछ बातें कर रही थी। यूँ उनकी बातों में कहीं रहस्यमय आकर्षण था, तो साथ ही उनके युवा शरीरों में भी कुछ आकर्षण था। और पीली मिट्टी पर जब उनके शरीर के जो वस्त्र हिलते हुए काले सफ़ेद रंग के बहुत ही आकर्षक दिखाई दे रहे थे। कहने का अभिप्राय है कि सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए और भी अनेक व्यक्ति लगे हुए थे, अनेक यात्रीगण वहाँ आए थे। ईसाई मिशनरीज की जो युवतियाँ थी, वे भी सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए उत्सुक थी। पीले रंग की रेत के टीलों पर जब उनके काले और सफ़ेद रंग के वस्त्रों के जो परछाइयाँ पड़ रही थी, बड़ी सुंदर और मनोहारी दिखाई दे रही थी। उनकी बातों में कहीं ना कोई कोई ना कोई रहस्य दिखाई दे रहा था। लेखक कह रहे हैं कि मैं मोक्ष से संबंधित बातें कर रही थी, उनकी इन्हीं बातों के साथ मैं सुनते सुनते उस ऊँचे रेत के टीले पर पहुँच ही गया। ये सैंड हिल थी, वह पीले रंग का जो ऊँचा रेत का टीला था, उस सैंड हिल के नाम से संबोधित करते हुए लेखक कह रहे हैं कि उसे सैंड हिल के नाम से जान रहे थे वे लोग। उस सैंड हिल पर बहुत सारे अनेक नवयुवक बैठे हुए थे, उसमें आठ दस नवयुवतियाँ भी थी, छः सात नवयुवक थे और दो तीन गांधी टोपी लगाए हुए व्यक्ति वहाँ बैठे थे। शायद वे भी क्या करना चाह रहे थे, सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए उत्सुक थे। जो सरकारी गेस्ट हाउस के काम करने वाले व्यक्ति थे, वे उनको कॉफ़ी पिला रहे थे। उन लोगों के वहाँ होने से सैंड हिल काफ़ी रंगीन हो उठी थी। तो कह रहे हैं कि अन्य जो यात्रीगण वहाँ पर मौजूद थे, उनके सैंड हिल पर होने से वहाँ पर कुछ रौनक सी लगी हुई थी। वे आपस में बातें कर रहे थे और सूर्यास्त के नज़ारे का आनंद ले रहे थे। कन्याकुमारी का सूर्यास्त देखने के लिए उन्होंने विशेष रुचि के साथ सुंदर रंगों का रेशम पहना था। तो कह रहे हैं कि वहाँ पर सैंड हिल पर जो व्यक्ति बैठे हुए थे, उन्होंने सुंदर वस्त्राभूषण पहन रखे थे और उनके रेशमी वस्त्र उस पीले रंग की रेत की टीले पर और अधिक चमक रहे थे। हवा समुद्र की तरह उस रेशम की लहरें पैदा कर रही थी। उस ठंडी सियरन के साथ, उन सुंदर रंगों के साथ हवा भी सुंदर रूप, सुंदर सुंदर जो हवा चल रही थी, उन सुंदर रेशमी वस्त्रों की शोभा को और अधिक बढ़ा रही थी। मिशनरी युवतियाँ वहाँ आकर थकी सी एक तरफ बैठ गई और उस पूरे कैनवास में एक तरफ छिटके हुए कुछ बिंदुओं की तरह। तो ईसाई मिशनरीज की जो युवतियाँ थी, जो सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए उसी सैंड हिल पर पहुँची थी, देखिए वहाँ पर वो पहुँचती है, कुछ छिटके हुए कुछ बिंदुओं की तरह वो भी वहाँ पर पहुँच जाती है और वहाँ पर बैठकर सूर्यास्त का जो नज़ारा है उसको देखने का आनंद वे ले रही हैं। उनमें से कुछ दूर एक रंगीन बिंदु में ज़्यादा देर अपनी जगह स्थिर नहीं कर सका। लेखक को एक रंगीन बिंदु दिखाई दिया, लेकिन लेखक कह रहे हैं कि मैं उस सैंड हिल से उस रंगीन बिंदु को देखने के लिए अपनी नज़रों को अधिक समय तक नहीं टिका सका। सैंड हिल के सामने पूरा विस्तार दिखाई दे रहा था, यानी ऐसा लग रहा था कि आसमान जो पूरा का पूरा विस्तार पटल है वो हमारे ही सामने उपस्थित हो गया था। पर अरब सागर की तरफ एक और ऊँचा टीला था जो उधर के विस्तार को ओट में लिए हुए था। लेखक कह रहे हैं कि हालाँकि वहाँ से पूरा विस्तार दिखाई दे रहा था, लेकिन फिर भी अरब सागर की तरफ एक और स्थान था जहाँ से विस्तार कुछ ओट में छिप गया था और उस विस्तार को देखने के लिए भी मैं पूरी तरह से उत्सुक था। तो उस विस्तार को देखने के लिए सैंड हिल पर थोड़ी देर तो लेखक रुके रहे कि वह विस्तार भी उसे दिखाई देगा, लेकिन जब वह नहीं दिखाई दिया तो अगले टीले की तरफ लेखक आगे बढ़ने लगे, पर रेत पर अकेले कदमों को घसीटता वहां पहुंचा। लेखक कह रहे हैं कि पूरे विस्तार को देखने के लिए मैं अकेले ही दूसरे रेत के टीलों पर पहुंचने लगा। मैं अकेला था, मुझे इस बात का भी डर था, लेकिन सूर्यास्त का पूरा नज़ारा देखने के लिए मेरा मन उत्सुक था, इसलिए मैं एक से एक टीला पार करते हुए आगे की ओर बढ़ने लगा। जल्दी जल्दी चलते हुए मैंने एक के बाद एक टीले कहीं पार कर लिए। टांगे थक गई थी, लेकिन मेरा मन थकने के लिए तैयार नहीं था। लेखक कह रहे हैं कि उन रेत के टीलों को पार करने में मेरी टांगें थकी हुई थी, लेकिन मेरा मन कहीं थकने के लिए या रुकने के लिए तैयार नहीं था। आ, शायद मैं इसीलिए उन टीलों पर आगे से आगे पार करता हुआ उस पश्चिमी विस्तार पटल को देखने के लिए उत्सुकता से आगे बढ़ता जा रहा था कि मुझे पूरा का पूरा विस्तार पटल मेरे सामने खड़ा होगा और मैं वहाँ उस विस्तार पटल को देखकर सूर्यास्त का जो नज़ारा है उसका बड़ा ही आनंद लूँगा। वहाँ से लंबी दूरी तक वे रेत के सुनसान टीलों पर पहुँचते हैं, जैसे उस टीले से समुद्र में उतरने का रास्ता उन्हें दिखाई दे रहा था। सूर्यास्त सूर्यास्त तब पानी से थोड़ा ही ऊपर
साइन करके लिया जो आप।
सूर्यास्त से थोड़ा ही ऊपर जाने के लिए उन्होंने प्रयास किया कि अपने प्रयत्न और सार्थकता से संतुष्ट होकर मैं टीले पर बैठ गया और जैसे जैसे एक टीला संसार की सबसे ऊंची चोटी हो, मैंने सिर्फ मैंने उस चोटी को पहली बार सर किया हो। लेखक कह रहे हैं कि उन रेत के टीलों को पार करते करते मैं ऊपरी हिस्से पर पहुंचता गया, पहुंचता ही गया और ऐसा लग रहा था कि मैं सबसे ऊंचे टीले पर पहुंच गया हूं और उस ऊंचे टीले पर पहुंचकर मुझे बड़ा ही आनंद का अनुभव हो रहा था और उस ऊंचे टीले पर देखकर मुझे पूरा विस्तार पटल आसानी से दिखाई दिया और मैंने ऐसा लगा कि बहुत ऊंची चोटी को पार कर लिया हो और उस ऊंची चोटी को देखने के साथ ही मैं उस विस्तार शक्ति का भी बड़ा ही आनंद अनुभव कर रहा था। कहने का अभिप्राय केप होटल के सामने बाईं तरफ पहले एक चट्टान पर खड़े होकर सूर्यास्त का नज़ारा देखते हैं लेखक, लेकिन उसके बाद वे रेत के टीलों को पार करते करते सबसे ऊंचे टीले पर पहुंच जाते हैं और वहां से वे सूर्यास्त का नज़ारा देखने के लिए प्रयासरत हैं। पीछे दाईं तरफ कुछ हटकर नारियल के झुरमुट लेखक को नजर आ रहे हैं और गूंजती हुई जो हवा है उन टहनियों से उन्मुक्त होकर आगे बढ़ रही थी। आकाश की तरफ ऊपर उठकर हिलती हुई वह टहनियाँ ऐसी लग रही थी मानो नग्न युवतियाँ अपनी बाहें फैलाए उस विस्तार पटल को अपने भीतर समेटने के लिए तैयार हो। लेकिन लेखक को अचानक होश आता है कि रेत के ऊंचे टीले पर वह अकेला है, वहाँ पर वीरान वीरानी लग रही थी उसे। जंगल की रूखी और बीहड़ जमीन पर उसने अपने आप को अकेला पाया। सूर्य पानी की सतह के पास पहुंच गया था। सूर्य डूबते डूबते पानी की सतह पर पहुंच चुका था और उनकी सुनहरी किरणों ने पीले रंग की रेत को एक नया रंग दे दिया था। उस रंग में रेत इस तरह चमक रही थी जैसे अभी अभी उसका निर्माण करके उसे उंडेला गया हो।
तो सूर्यास्त पूरी तरह से हो चुका है, यानी सूर्य पानी के अंदर डूब गया था और रेत के कणों पर उसकी जो आभा पड़ रही थी उसने पीली रेत को एक नया ही रूप दे दिया था। लेखक कह रहे हैं कि उस पीली रेत पर दूर तक उसके पैरों के निशान उसे दिखाई दे रहे थे। लगा जैसे रेत का कुंवारापन पहली बार उन्हीं के पैरों के निशान से टूटा हो। मतलब उस रेत के टीले पर पहले कभी कोई नहीं पहुँचा था। लेखक के पहुँचने से ही उस रेत के टीले पर वो निशान बन पाए थे। मन में एक सिहरन हुई, उदासी भी गिर गिर आई। लेकिन अचानक लेखक को पता चला कि जिस स्थान पर खड़ा है वह वहाँ पूरी तरह से अकेला है, वहाँ पूरी तरह से वीरानी है और कोई उसे नज़र नहीं आ रहा था। इसीलिए उसके होश भी उड़ रहे थे और एक डर उनके भीतर समाया हुआ था। आज के वीडियो में इतना ही। हमने पढ़ा है कि लेखक केप होटल के बाईं ओर जहाँ पर अरब सागर, हिंद महासागर और बंगाल की खाड़ी का संगम स्थल है, वहाँ पर बनी चट्टानों से सूर्यास्त का नज़ारा देखना चाहते हैं, लेकिन वहाँ से उसने कुछ साफ दिखाई नहीं दे रहा था। धीरे धीरे वे चट्टानें भी पानी से गिरने लगी तो वे दूसरी चट्टानों पर पहुँचने लगते हैं और दूसरी चट्टानों पर पहुँचते हैं तो वहाँ कुछ उन्हें अन्य नव युवक युवतियाँ और कुछ गांधी टोपीधारी व्यक्ति भी सैंड हिल पर बैठे हुए दिखाई देते हैं। वहाँ से रेत के पीले जो कण हैं बड़े ही सुंदर और मनोहारी दिखाई दे रहे हैं, लेकिन सूर्यास्त का नज़ारा पूरी तरह से देखने के लिए लेखक उत्सुक हैं, इसीलिए वे सैंड हिल को पार करके रेत के ऊंचे से ऊंचे टीलों पर पहुंचने का प्रयास करते हैं और जैसे जैसे वे ऊंचे टीले पर पहुंचते हैं उन्हें लगता है कि पूरी तरह से वहां पर वीरानी छाई हुई है, अन्य कोई नवयुवक युवतियां वहां नज़र नहीं आ रहे थे। रेत के टीलों को पार करते हुए उनका मन कभी थकने के लिए तैयार नहीं था, यद्यपि उनकी टांगें थक चुकी थी, लेकिन जब मन थकने के लिए तैयार नहीं है तो लेखक निरंतर आगे बढ़ रहे हैं। सूर्य पूरी तरह पानी में डूब चुका है और पानी के अंदर डूबे हुए सूर्य की जो किरणें पुनः रेत पर पड़ते हुए उसे अलग ही आभा से चमका रही थी। इस दृश्य को देखकर लेखक को बड़ा ही आनंद का अनुभव होता है, लेकिन अचानक उसे होश आता है कि जिस स्थान पर वह खड़ा है वह पूरी तरह से वीरान और सुनसान है। आज के वीडियो में हमने इतना ही पढ़ा। नेक्स्ट वीडियो में हम आगे वाला पार्ट का जो भाग है वो पढ़ेंगे। अगर आपको कोई परेशानी है तो मेरे व्हाट्सअप नंबर पर कॉल करें। धन्यवाद।